किसी भी छण मुकाबले शुरू मेरे ख्याल से बस मुकाबले शुरू होने को ही है कालसन वाइट ब्लैक से वेशली सो कौन जीतेगा कौन जीतेगा ये फाइनल शुरुआत हो गई है शहएद मैच की E4 खेल दिया है मैगनस कालसन ने शुरूआत हो चुकि है मैच की E4, E5 होता हुआ 5 प्लस 4 याद रखेगा इटेलियन खेला है एक बार फिर से मैगनस कालसन ने जिसमें पिछले बार जीत मिली थी वाइट से खेल रहा है इटेलियन और यहाँ पर देखना होगा कि कैसे देखे दियाद रखेगा कोई increment नहीं है इस position में सिर्फ और सिर्फ खेल है कोई increment नहीं है किसकी क्या theory काम करेगी कौन क्या opening खेलेगा देखना होगा यहाँ पर मैगनस कालसन वाइट से खेलते हुए दियान रखेगा कि कालसन के पास एक मिनिट की बढ़त है वो बढ़त गई और उनका खेल मुस्किल में पढ़ सकता है या तो पोजीशन से जीते हैं B4 खेला है अनों ने एक बार फिर से इंट्रस्टिंग वेरियेशन लग रहा है जो बाबा बादूर के साथ बहुत तयारी की है मैगनस कालसन ने उनके दो-दो वेरियेशन खेल दिया आज A4 A6 लाइन है सारी यह रुकी वन मोश्ली रुकी वन नाइट D2 नाइट F1 नाइट G3 जाने की तयारी हो सकती नाइट D2 पहले आया है यहाँ पर D6 तो H3 भी खोला जा सकता है ताकि बिशप वहाँ पर ना आए क्या मैगनस कालसन इस मैच को जीत पाएंगे या वैसली सो ड्रॉ करके भी खिताब ले जाएंगे समय की बढ़त देखिए समय का फायदा उठा सकते हैं लेकिन फिलाल देखें तो बैसली सो टाइम को मेंटेन कर रहे हैं क्योंकि वह बहुत तेज खेल रहे हैं और अभी तक मैगनस कालसन जो है वो यहाँ पर ज्यादा अभी पता नहीं क्या चल रहा है उनके दिमाग में D4 ओपन करते हुए पोजिशन को सेंटर से मैगनस कालसन यह थोड़ा इंट्रेस्टिंग वडियेशन हुआ है अभी फोड़के और यहाँ पर वैसली सो को थोड़ा सा सोचना पड़ेगा D5 तो बहुत तेज खेला था लेकिन श्याद E5 यह उमीद नहीं थी उनको आपके दिमाग के लिए बहतरीन खेल रहे है खेल वाकी सब चोड़ें यहाँ पर क्या पोजिशन आ रहे है यह देखिए नाइट जो है यह दोनों पॉन काफी अच्छे जो है स्टैबलिश होगा है यहाँ पर और क्या यहाँ पर G3 हो सकता है क्या यहाँ पर G3 मुव सकता है A5 खेल दिया है मैगनस कालसन ने यहाँ पर बिशप A7 पर जाते हुए तो पोजिशन में कंट्रोल तो मैगनस कालसन हासिल कर चुके है ऐसा लग रहा है यहाँ पर पोजीशन में कंट्रोल तो मैंगनस कालसन ने हासिल कर ही लिया है पोजीशन मजबूत हो चुकी है C5 का स्कूर आपको मिल चुका है और काफी कुछ हो तो यह नाइट का क्या करेंगे आप यह नाइट को कैसे यहां से निकालेंगे यही सवाल है समय में देखे एक मिनिट की बढ़त अभी भी करीब करीब बरकर आया लेकिन अब घटते हुए अब 20 सेकेंड पे आते हुए 20 सेकेंड पे आते हुए खेला हो रहा है यहां पर खेला हो रहा है बाई कुइन ओ नाइट बिशप इंटु F4 मारके कुइन D2 आया मतलब बिशप दे दिया और वो बैड बिशप था आपका और अब सवाल यह है कि आपका नाइट कहां जाएगा अगर आप नाइट वापस G6 पे जाते हैं G6 पे गए वापस मैगनस कालसन कैसे और पीसेस को इंवाल्व करेंगे नाइट C5 पे आते हुए है मतलब सब मतलब हो कि बविश्प में जो है और भी पीसेस बीशप भी आएगा यहाँका G6 का स्वेर कम जो हुआहाँ अपर G6 का स्वेर कम जो आए यहाँका bishop game में आएगा, bishop game में आते हुए यहाँ पर Magnus Carlsen के पास 2 minutes 45 seconds, समय लगबख बराबर हो गया है लेकिन position की बड़ा जरूर Magnus Carlsen ने हासिल करनी है, दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि इस game में कोई increment नहीं होगा time का, बिल्कुल जो time है, उसी time पर game खतम करना होगा कोई भी एक minute भी, एक second भी extra नहीं मिलने वाला है तो यहाँ पर दबाओ, position तो अच्छी है Magnus Carlsen के लेकिन क्या यह match convert कर पाएंगे, क्या यह match जीत पाएंगे क्या करेंगे, bishop c2 खीचते हुए पीछे, ओके idea क्या है, bishop c2 को पीछे खीचने का जरुद पढ़ने पर queen d3 shift हो सकता है जरुद पढ़ने पर bishop a4 जा सकता है या यह भी एक idea हो सकता है bishop को अटाने का कि क्या rook को यहाँ से खिलाना चाहते है कभी, okay g3 खेला उन्होंने अभी तो यहाँ पर black भी दबाओ में है तो definitely मिरक्याल से dc5 मारेंगे और bishop आते हुआ e6 पर तो b5 अब दबाओ बना सकते है मैगनस कालसन यहाँ पर यह bishop बुरी तरह से bad bishop है दोनों pawn उसके गिरे हुए हैं तो यह bishop है बहुत खराब bishop तो कालसन के पास जरूर यहाँ पर मौका मिलने वाला रुकी b3 कालसन दबाओ बनाते हुए यहाँ पर ओर समय की भी बढ़त बनाते हुए knight g6 जाता हुए अजरुत पड़ी की तो knight g6 भी जाएंगे f5 का pawn मारने की तैयारी f5 का pawn मारने की तैयारी कालसन की position यहाँ पर दबाओ बनाते हुए ओ, नाइट को F4 से लाएंगे F4 से जाएंगे इस बिशप पर अटाएक और ये जो पोजीशन है वो डेफिनिटली थोड़ी सी मुस्किल बढ़ चुकी है यहाँ पर वेसली सो की बिशप D7 पर हटते हुए बिशप D7 पर हटते हुए H4 खेला है मैगनस कालसन ने यहाँ पर बिशप A4 पर आया है एक्शेंज करने के लिए लाइट कलर का बिशप और ये क्या कमबैक हो सकता है वेसली सो का है रुक B2 खेलते हुए वेसली सो दबाव मेंटेन करते हुए B फाइल पर आप मार लीजे कोई दिक्कती मैं Queen से मारता हूँ और अभी भी मैं Game में बहतर हूँ Game में बहतर है तो ठीक है Time में 45 सेकेंड का अंतर है वो जो अंतर है वो भी मिंटेन कर लेंगे तो मैच जित जाएंगे Magnus कालसन Queen C3 A5 के pawn को बचाया है यहाँ पर अब खेल यह है कि क्या यह pawns का कुछ इस्तिमाल हो सकता है H into G5 तो मार देंगे और F4 खेल दिया Magnus कालसन ने और अगर इनने G4 खेला तो Queen King F2 और फिर shifting हो जाएगी यहाँ पर तो F into G5 मार सकते हैं Magnus कालसन क्या मारेंगे उनका King भी थोड़ा खत्रे में आ सकता है यह दबाओ में हैं क्योंकि A5 बिप और D4 पर भी प्रेशर रहेगा इस नाइट की वज़े से तो Magnus कालसन के लिए इतना आसान नहीं होगा उनने King F2 खेला है यहाँ पर नहीं मार रहा है अभी तो ओके अपनेट ने खेला रूट केच्टू अब शायद मार सकते हैं F इंटू G5 क्या ऐसा करेंगे ओके मार दिया उनने रूट केच्टू आते हुए नाइट पिन किंग को हटना होगा किंग को हटना होगा तब ही कुछ हो सकता है किंग को हटना होगा और उसके क्वीण F3 आया मैगनस कालसन अभी उनका आइडिया है क्वीण इंटू D5 अलाओ कर रहे हैं वो बोले हैं आप नाइट D4 मार लो में क्वीण इंटू D5 मार लेता हूँ नाइट इंटू D5 यहां पर मार दिया भी क्वीण इंटू D5 मैगनस कालसन आते हुए वो दोस्तों अब मेरे को थोड़ा सा मेरे को भी मैने AC ठंडा कर दिया तो एक तो उसकी ठंड लग रही हो दूसरा पोजीशन बड़ी खतननाक हो रही है कालसन का पाउन आगे बढ़त हुए दोस्तों यह पोजीशन में बढ़त दो बना चुके है 30 सेकेंड है यहां पर उनके अपोनेंट के पास और जो यह पोजीशन है बहुत खतननाक हो चुके क्वीन डी सेवन चेक क्वीन डी सेवन चेक आप देखिए वो पाउन कहां पहुंच गया है वास रुक से सपोर्ट लगा देंगे डी उतना उपर पहुंच जा चुका है ओके दूसर ओके रुक इंटू बी सेवन मैगनस कालसन यह मैच में बढ़त बना चुके हैं दोस्तों मैं साफ कह सकता हूं यह पोजीशन बहुत बहतर हो चुकी उनके लिए और वेसली सो ने रिजाइन कर दिया इस मैच में दोस्तों मैगनस कालसन ने यह तूर जीत लिया है फिर सोरी यह खिताब जीत लिया है लगातार दूसरा खिताब और आखिरकार वेसली सो से मैगनस कालसन ने यह मैच जीत करके जो लगातार तीसरा फाइनल हारने का एक खतर था उनकी उपर उसको जो है उन्होंने घटा दिया उसको खत्म किया और तीसरा फाइनली जो है खिताब जीतने में सफल रहा है मैगनस कालसन क्या गेम हुआ और किस तरह से उन्होंने बढ़त बनाई पूरे गेम में रोचक था ये प्रिप्रेशन कुछ तो उनकी थी जो कि उ वेशली सो से लाश्ट पोजिशन तो बहुत ही खराब हो गई उनकी जिस तरह से यह एकसेप्ट किया में तो यह एकसेप्ट करना और ही मुस्किल हो गया उनके लिए यह पता नहीं और क्या खेलते ऐसे दिखने रहा लेकिन यह ट्रिक काम करें और उसके बाद यह पॉन का पर जाना और उसके बाद भी फाइल का प्रेशर काम आया यहां पर आप देख सकते हैं यह बिल्कुल रिजाइन करने वाला गेम है दो पॉन यहां पहुंच चुके हैं तो यह कुईन बन मतलब एक पीस देना ही पड़ेगा वाँ